हमारी धरती का सरफेस एरिया है 51 करोड़ स्क्वायर किलोमीटर और जिनमें से 36.2 करोड़ स्क्वायर किलोमीटर समुद्र से भरा हुआ है और आज तक हम उनमें से सिर्फ 5% को ही एक्सप्लोर कर पाए हैं, जिसका मतलब अब तक 65% समुद्र को एक्सप्लोर करना बाकी है, जो समुद्र के अंदर अंधकार में कई राज लेकर बैठा है। कई साइंटिस्टों का यह मानना है कि इतने बड़े समुद्र में कहीं पर एलियन स्पीशीज हो सकती है जिसको हम आज तक नहीं खोज पाए। तो आखिर समुद्र के 5% में हमें क्या क्या मिला है? मैं हूं उर्विश ओझा और आपका स्वागत है Oza universe में। तो चलिए जानते हैं कि आखिर क्या है इन 5% समुद्र के अंदर जो हमें 70% समुद्र में से एक्सप्लोर किया है। mariana trench, हमारे पृथ्वी की अब तक की खोजी हुई सबसे गहरी जगह जिसका नाम है mariana trench. आपने शायद इसके बारे में सुना ही होगा। हम सबको पता है कि माउंट एवरेस्ट दुनिया का सबसे ऊंचा पर्वत है, पर आप यह नहीं जानते होंगे कि mariana trench इतना गहरा है कि उनमें माउंट एवरेस्ट आसानी से समा सकता है। ये जगह इतनी गहरी और रहस्यों से भरी हुई है कि आज तक इसमें सिर्फ 3 लोग ही जा पाए हैं। उनमें से 2 लोगों ने मिशन से पहले सोचा कि इतनी गहराई और दबाव के कारण कोई जीव जिंदा नहीं रह सकता, पर जब वो लोग वहां पर गए तो वो चौंक गए कि वो लोग जो शिप लेकर गए थे उस पर किसी बड़े जीव ने हमला कर दिया था। वो लोग चौंक गए क्योंकि इतनी गहराई और दबाव के कारण इतना बड़ा जीव जिंदा कैसे रह सकता है। वो लोग अपनी जान बचाकर बाहर आए तो उन्होंने देखा कि उनके शिप पर इंसानों के हाथ जितने बड़े दांतों के निशान थे। साइंटिस्टों ने जब इस पर रिसर्च किया तो पता चला कि ये काम किसी मेगालोडॉन शार्क का है जो 10 लाख साल पहले लुप्त हो चुकी है और हो सकता है कि उससे भी बड़े जानवर जिसकी हमें कल्पना भी ना की हो वो शायद mariana trench में मौजूद हो। हम लोग एलियन को पृथ्वी के बाहर और दूसरे ग्रहों पर खोज रहे हैं जो हमसे बहुत दूर है, पर हो सकता है कि वो हमारे नीचे ही मौजूद हो, हमारे इतने करीब कि आप सोच भी नहीं सकते। एटलेट याम नामक एक हजारों साल पुराना शहर वैज्ञानिकों ने खोज निकाला है जो मेडिटेरियन समुद्र में इजराइल के पास मौजूद है, जिसकी खोज 1984 में हुई थी, जिसमें से वैज्ञानिकों को ऐसी रचनाएं मिली जो आज के इंसानों के लिए बनाना लगभग नामुमकिन है। एटलेट याम को एक्सप्लोर करते वक्त साइंटिस्टों को घर, पानी के कुएं, अजीब इंसानों और कई बड़े जानवरों के कंकाल मिले और ऐसी बहुत सारी अजीब रचनाएं मिली जो हजारों सालों से पानी के अंदर दफन थी और ऐसे 65 कंकाल मिले जो आज के इंसानों से थोड़े से अलग है। साइंटिस्टों का मानना है कि शायद ये समुद्र में रहने वाली ऐसी प्रजाति थी जो हजारों साल पहले लुप्त हो गई।
Ghost fleet Chuck lagoon. समुंदर में पाई गई ये जगह हमें टाइटैनिक की याद दिलाती है, जो उस वक्त की सबसे दिल दहला देने वाली घटना थी। चक लगून को अभी अभी साइंटिस्टों ने खोज निकाला है, जो कैरोलिन आइलैंड के पास पैसिफिक समुद्र में मौजूद है, जो हमें वर्ल्ड वॉर 2 में हुए जापानी जहाजों पर हमलों की याद दिलाती है। चक लगून को खोजते वक्त साइंटिस्टों को वर्ल्ड वॉर 2 में उपयोग हुए एरोप्लेन्स और जहाज मिले, जिसमें बहुत सारे लोगों की जान चली गई थी, जिसके कंकाल आज भी उन जहाजों में मौजूद है, जो अब तक की सबसे महत्वपूर्ण खोज है, जो इतिहास में हुए वर्ल्ड वॉर 2 के रहस्यों से पर्दा उठाती है। Light of Alexandria. दोस्तों, आप किसी भी हिस्टोरिकल प्लेस में जाते होंगे तो आप देखते होंगे कि पहले के लोग कितनी भव्य और शानदार इमारतें बनाते थे, जो आज के लोगों के लिए ऐसी इमारतें बनाना लगभग नामुमकिन है। दोस्तों, आपने कभी लाइट हाउस ऑफ अलेक्जेंड्रिया के बारे में सुना है, जिसे किसी समय में 7 अजूबों में से एक कहा जाता था? दोस्तों, इस लाइट हाउस को 3rd century में बनाया गया था और इसकी हाइट 150 मीटर थी, जिसे बनाने में सिर्फ 5 साल का समय लगा था। और कई लोगों के हिसाब से इसकी लाइट 80 किलोमीटर दूर से भी देखी जा सकती थी। लेकिन चौथी सेंचुरी में आए इजिप्ट में सबसे बड़े भूकंप की वजह से यह बिल्डिंग सिर्फ 30 मीटर की रह गई और 12वीं सेंचुरी आते आते ये जगह एक खंडहर में तब्दील हो गई। और ऑफ कोर्स हमारी वीडियो को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिए। तो मिलते हैं अगले एक जबरदस्त वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।